स्टडी आईक्यू आईएस अब तयारी हुई अफोर्डबल पर अपने वीडियो फोटो लगाता डालता था उसके बाद में हिजबुल मुझाहिद इनका टॉप कमांडर बना साथी साथ में उसको पोस्टर बॉय कहा करते थे मिलिटेंसी का कश्मीर के अंदर हर पोस्टर पर उसका नाम था कश्मीर के हर घर में हर एक बच्चा बच्चा उसे उसके असली नाम से पहचानता था इस टेरिस्ट का नाम था बुरहान वानी बुरहान वानी का एंकाउंटर जब हुआ जब यह ऑपरेशन हुआ उसको मार दि में बना इसमें करीबन 90 लोगों की यहां पर डेथ हुई थी मौत हुई थी इन प्रोटेस्ट में और साथ ही साथ में यह जो कर्फ्यू लगा था पचास दिनों तक कर्फ्यू चला तो इस तरह के हालात बन गए थे गुरहान वानी का जो एंकाउंटर है उसमें आपको जानना मैडल भी इसके बाद में मिला तो यह सब को जाथ आपको बताने वाले हैं और साथ ही साथ एक बहुत जरूरी बात जो इस पूरे एंकाउंटर में इस ऑपरेशन में जोड़ी थी कि आखिर बुरहान वानी की टिप कैसे मिली कई सारी इसके बारे में थियूरी बताई जाती ही कि उसके साथ के मिलिटेंट्स नहीं जो की पकड़े गए उन्होंने खबर भी थी उसकी और कुछ चीजें इस तरह की बताई जाती है कि उसकी गल्फरेंड हुआ करती थी जिसने बुरहान वानी के धोके की विजए से उसकी टिप सेक्यूरिटी फोर्स को दी तो यह सारी करते हैं आज के इस वीडियो की तो कश्मीर वैली में 1987 से 1987 से मिलिटेंसी जो थी वह शुरू होती है लोग कहा करते हैं कि 88 शुरू होगी लेकिन 87 से यह शुरू हो चुकी थी वैली के अंदर और साल 1990 सबसे बड़ा साल माना जाता है जब यासीन मलिक जैसे जो सेपरेटिस थे वह पहले मिलिटेंट बनते हैं उसके बाद में पाकिस्तान जाते हैं ट्रेनिंग लेकर आते हैं ओफिर आके अंदर पात मचाते हैं अटैक करते हैं हमारी आर्मी पर से व्हरे वसरे हूर पर यह सारी चल रही थी लेकुन इसके बाद अब क्या होता है कि जो दोर आया जो एक period आया 2002-2007 के बीच का इस period को बताते हैं थोड़ी सी शान्ती बनी वैली के अंदर घाटी के अंदर इस period में दो प्रधानमंत्री रहे थे एक प्रधानमंत्री थे अटलव्यारी बाजपी दूसरे थे मनमुहन सिंग पहले ने जो promise किया था अटलव्यारी बाजपी ने और इसी के साथ में कई confidence building जो measures होते हैं उनको भी वो यहां पर सामने लाए थे दोनों ही प्रधानमंत्रियों ने भारत के अटलवारी बाजपी वो मनमुहन सिंग ने अपने tenure के दौरान कई सारे ऐसे meetings की थी हुरियत के leaders के साथ ने हुरियत के वो leaders जो की separatist जो लोग हैं उ जिनोंने पियो के पर कश्मीर के अंदर अपने अलग-अलग camps और बेस बना लिये थे इस समय तक वह terrorist organization साथ में उनका जो साथ देते थे जो separatist जो की भारत विरोधी चीज़ें लगातर कर रहे थे वहां पर साथ में जो इंसरजेंसी बढ़ रही थी हो militants लगातर बनते जा जिसमें जिसके बाद बहुत बड़े प्रोटेस्ट वैली ने देखे यह इस तरह से हुआ था कि तीन लड़के थे जो की militants थे उनका encounter किया गया forces ने कहा कि यह पाकिस्तानी militants थे जिनको हमने मारा है यहां पर लेकिन लोगों ने कहा कि यह अन्याय है और यह injustice है हम लोगों के साथ क्योंकि वो civilians थे वो कोई terrorist नहीं थे और इस माचल encounter case के बाद में हुए बहुत बड़े प्रोटेस्ट कहा जाए कश्मीर के अब तक के सबसे बड़े प्रोटेस्ट जिसमें करीबन पांच महीनों तक यहां पर तनाव का माहौल रहा और 120 से जादा लोगों की यहां पर जान गई थे यह जो साल था 2010 घाटी में बहुत जाओ तनाव का माहौल था इसी दौरान पु ट्राल के अंदर और उनकी जो वाइफ ती जिनका नाम था मेमूना मुझफर वो भी एक पोस्ट ग्रेजुएट थी एक पोस्ट ग्रेजुएट महीला थी इनके चार बच्चे हुआ करते दो जो बड़े लड़के थे उनका नाम था खालिद वानी और बुरहान वानी यह द लेकिन अब यह वो समय था जब आपको पता है कि घाटी के जो हालात थे 2010 में सबसे ज़्यादा खराब हालात माने जाते हैं दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सिर्फ एक जरूरी सूचना आपको देना चाहते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाक आएस बनना आई-पियस बनना तो यह वीडियो इसके इसको पॉस करके यहां पे इस लिंक को दरूर आप देखिएगा यहां पर इन पर आपको इन पर बड़ा डिसकौंट पाने के लिए क्या करना एक वीजे लाइफ लगाना यह आपका को याद रखना है इसको आपको या पर बहुत बड़ा डिसकौंट मिलता है और आपनी जो तयारी है जो आपका परिश्रम में जो आपकी तयारी है उसको आप और जादा मजबूत बनाते हैं सफल बनाते हमारी शुपकामने आपके साथ है तो वापे से चलते हैं अपने वीडियो की तरफ यह जो साल था 2010 इसक करदा कल्चर इसलामिक कल्चर कश्मीरी कल्चर जो है कि तीन दिन तक खाना है वो पड़ोसियों कि यहां से आता है तो अब जब बुरहान के परवार का यहां पर बारी आई खाना देने की लंच डिनर सर्फ करने की उस पड़ोसी महिला को जिनके घर में मृती होई थी तो यहां पर इनके जो पिता थे बुरहान वानी के मुझफर इन्हों ने अपने बड़े बेटे खालिट को कहा कि आप जाके बाहर से मार्केट से जो भी सामान है वो सब ले आई है और साथ ही साथ में आप खालिद का बुरहान को भी लेके आएगा क्योंकि बुरहान इस समय अ लगा हुआ था साधी साथ में बहुत सारी तैनाप थी प्रोटेस्टर्स भी रोट पे थे तो पत्थरबाजी भी लगाता चल रही थी कश्मीर के अंदर तनापूर माहौल था खालिद सारा सामान लेता है उसके बाद में बुरहान को भी लेके आता है और जब यह लोग वा अर்कों को रोका दोनों को अपनी बाइक पर थे और यहां से अब दो बाते बताई जाती है पहली बात यह बताई जाती है कि सियार पीएफ ने इसलिए इन्हें ने हमारी फॉर्ट ने रोका था क्योंकि जो खालिद था उसके बारे में खवर यह थी स्चोर्डी फोर्स के कैसमें के खालिद जब 2010 चल रहा था तनाव चल रहा था कश्मीर के अंदर उस सब्धों पर रिक्रूट कर सामने आती है यह बता जाता जवानों ने कि आप सामान जो है वो मार्केट से लेकर आ जाए क्योंकि ये लोग जो सेना के लोग से वो लोग मार्केट में नहीं जा सकते थे वहां पर क्योंकि सेना के खिलाफ में प्रोटेस्टर्स वहां पर प्रोटेस्टर्स कर रहे थे तो इन दोनों को यहां पर भेजा चालू कर दिया मारना शुरू कर दिया जैसे ही यह सब मार पीट शुरू हुई तो बुरहान यहांसे गाड़ी से अपनी बाइक से खूटकर भाग निकला खाली जो था वह भी थोड़ी देर बाद वहां से भागने में हाँ सफ़ल हो गया इसके बाद खालित अपने घर पे पहुंचता है घर पे पहुंचा तो उसके पता ये बताते हैं कि उसके कपड़े फटे हुए थे उसको गाँ थे इंजुरीस थि और साथ में जब उशसे पूछा गया कि बुररहान का है तो उसको नहीं पता था कि बुरहान का है लेकिन इसके बाद उन्होंने अपने जब जो नाना थे उनकी गरपे फोला था या ऊसर या दा न कर Sen जजब यह लोह खाना-खाने तो बुरहान इस इंसिटनक को याद करके अकृता था कि अगर मेरे पास उस समय बंदूग होती उस समय में बस अगर गन होती तो मैं उन लोगों को मार देता इसके बाद जो उसके पिता थे वह अक्सर इस कर देते लेकिन उसके दिमाग पर एक बहुत गहरा असर अब पर चुका था यह सितंबर की बाद 2010 अगला महीना आता है जाता है और इसके बाद अखना मलता है अपनी एक उसके दूर का एक रिलेटिफ हुआ करता था आदिल्मीर जो की उस से उमेर में ंब पंस साल बढ़ांभा था करीबत बीस साल की आदिल्मीर की ओमर ती यह 15 साल का बहान ब्लान के अपने कजन आदिल्मीर के साथ यहां निकल जाता है और इसके बाद में ये कभी भी अपने घर वापस नहीं लोटा दरसल बुरहान वानी और आदिल मीर ये दोनों ही जो थे इन्होंने हिजबुल मुजाइद्दीन को जॉइन कर लिया था को जॉइन कर चुके है यहाँ और इसके बाद में वीरान जो था वो इसके को करे बना जाता है जब बुरहान का पहली वार नाम जो था वो पे सामने आया ये कुछ इस तरह इसे हिए था खी एक वीडियो सोशल नेटवरकिंग साइट्स वाइरल ही उस वीडियो के अंदर एक टेर्रिस ट्राइक मिलिटेंट था इजाज एमद बट नाम का जो की अपना एक वीडियो जारी करता है जहां से वीडियो सामने आया था कि जब जिस समय वो हमारी सेनाओं के साथ में जंग कर रहा था वो वहाँ पे लड़ाई कर रहा था और एमबुश के दौरान उसको गोली लग चुकी थी और तब उसने अपनी एक आखरी जो उसकी ख्वाइश थी जो विश थी वो उस वीडियो में सामने रखी थी उसने तब में मार दिया जाता है हमारी सेनाओं के दौरा इस शक्स को बुरहान भाई के नाम से भी जाना जाता है बाद में और आरिफ खान के नाम से इसी शक्स को जाना जाता है तो यह जो शक्स था इसके बाद जब इसकी मौत होती है बुरहान का नाम पहली बार सामने आता है सोशल होने लगते हैं जब ये खबरें सामने आती हैं कि आदिल के साथ निकला था और आदिल को भी मार दिया गया है तो उन्हें यह लग रहा था कि क्या बुरहान सर्वाइफ कर पाएगा क्या वो कहां है सही सलामत है या नहीं लेकिन सडनली सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे वीडियो उस समय तक यह हुआ करता था कि जितने मिलिटेंट्स होते थे वह या तो अपने नाम बदल कर रहते थे अपने जो फेस पर कपड़ा बांद कर रहते थे कैमरे के सामने नहीं आते थे लेकिन इस समय तक यह था कि बुरहान जो था पहली बार इस तरह से सामने आया उसने है और इसके साथ ही उसने नए नए वीडियो बनाना सोशल मेडिया पर शुरू कर दिया फोटो डालना शुरू कर दिया यह क्या करता था कि यह जितने भी कश्मीर के जो लड़के हैं उनको एंकरेज करता था कि आप बंदू के उठाईए आप असला बारूद उठाईए और सेनाओं के खिलाफ भारत के खिलाफ यहां पर उतर जाईए जंग में शामिल हो जाई हमारे साथ इसने ऐसे लोगों को रीच करना शुरू किया जो की लंबे चले आ रहे पंद्रा तो यह सारे उसने डालना यहां पर शुरू कर दिया इसके साथ कई सारे ऐसे वीडियो भी आए जब यंग कश्मीरी जो लड़के उनको मिल्टेंसी जोइन करने के लिए उकसारा था यह सारी चीज़ सामने आती हो बुरान आपको बता दें कि इस समय तक 1990 से पहला उन गाओं में इत्राल आलाके में एक तरह से लोगों के लिए ऐसी स्टोरी बन गई कि वो लोग भी चाहते थे कि हम इस तरह का काम करें आगे. क्योंकि हम कश्मीर को independent कराना चाहते हैं, हम independent कश्मीर की मांग करते हैं, तो एक तरफ यहां पर बुरहान बानी इन्डिबंडन कश्मीर की लगातर मांग कर रहा था. अब यहां पर क्या होता है? कि अचानक से बुरहान बानी रिकूट्रूट्मेंट ड्राइबस तारट कर दी अलग अलग लड़कों को अपने में लाना शरू कर दिया उसी के तेट लगाता है वीडियो भी सामने आ रही थी एक इसकी फोटोग्राफ सामने आती है जब कई सारी फोटोग्राफ ऐसी आई कि जब यह मिलिटरी कपड़े पहना हुआ है और मिलिटरी कपड़े पहन के वहां पर राइफल से उनके साथ में उनको लहराता हुआ नजार आ रहा है रिवल्यूशनरी का दरजाद देना शुरू कर दिया इसकी तुलना बड़े बड़े रिवल्यूशनरी हीरोस के साथ में होने लगी और यह चीज़ें जब होई तो हमारी सेक्यूर्टी फोर्सेस के लिए क्योंकि एक बहुत बड़ा ऐसा एक मुसीवत बन चुका था कि जो उसका एक ओदा था उन लोगों में जो उसको पसंद करते थे वह और ज्यादा बढ़ने लगा तो अब साल यह आ चुका था दोजापंद्रा दोजापंद्रा के तेरा अप्रेल की बात है तेरा अप्रेल दोजापंद्रा में बुरहान का जो बड़ा भाई तक खालिद खाल लोग यहां इसलिए जाने वाले थे क्योंकि यह बुरहान बानी से वहां मिलने वाला था अपने भाई से वहां पर मुलने मिलने के लिए जाने वाला था यह सारी चीज़ें लेकर घर से बना हुआ खाना लेकर उसको खाना खिलाने के लिए अपने भाई को यहां पर जाने कि हमारी security forces ने ambush किया उस जंगल के अंदर और वहां पर जब उन्हें एक इंटेल इस तरह का मिला कुछी मिनिटों पहले कि यहां पर बुरान वानी आने वाला है जब उन्होंने यहां पर ambush किया उस जंगल के अंदर बुच्चू बैल्ट के तब यहां पर गोली बारी होती है दोनों तरफ से दोनों तरफ से वरान वानी और जो उसके इसोसियाट जो उसके साथ के टेर्स धे Luck fun раз हो सक्वेर दोस्त है वह नोगपड़े जाते हैं और इसी के साथ में यह बताया जाता security forces के द्वारा के जब वहांपे गोली बारी होई तो उसमें खालिद वानी की मौत हो जाती है बुरानवानी के भाई की यहां पे मौत होती है खालिद की मौत की खबर पूरे के पूरे जो 3 लाका था सौथ कश्मीर का एरिया था खालिद वानी की जो मौत ही उसकी खवर फैली उसके बाद बुदानवानी के जो लोग थे जो उसको पसंद करते थे लड़के वो लोग सड़कों पर उतर आए प्रोटेस्ट चालू हो गए प्रोटेस्ट शुरू हो गए और ओवर नाइट इस तरह के हालाद बन चुके थे उस 13 अपरेल को 13 अपर कि यहां पर हैवी डिप्लॉयमेंट करना पड़ा सिक्यूर्डी फोर्सेस का यह सारी चीज़ें जब होती है खालिट की यहां पर मौत हो चुकी थी तो खालिट का एक बुरहान का यह खालिट का दोस्त हुआ करता था इसका नाम था सब्जार एहमद बट जो था यह इन दो चौर्ट की आवाजें सुनी गोलियों की तो वह अपना काम खतम करके जल्दी से अपने घर पर वापस आए जब घर वापस आते हैं तो उन्हें पता चलता है कि यहां पर जो उनका उसका दोस्ते सब्जार का खालिद उसका यहां पर एंकांटर हो गया उसको यहां पर मार दिया गया है जब यह चीज़ें हुए वह सफीराबाद गया उसकी फ्यूनरल में भी गया खालिद की लेकिन इसके बाद वह बहुत जार डिस्टर्ब रहने लगा था सब्जार एहमत बड़ जो था अगला ही दिन आता अगले दिन सब्जार जो था क्योंकि बहुत बड़ा डिप्लोयमेंट किया गया था फोर्सेस का प्रोटेस्टर सडकों पर उत्रे हुए थे सब्जार ने अगले दिन अपना ब्रिक पास्क्त किया अपनी फैमिली के साथ में उसके बाद वह अपने बगीचों में जो सेब्के बगीचे थे वहाँ पर काम करने के लिए निकल जा सारी चीजे पाय कराने के बाद में यहां से निकल जाता है यह बता के गर पर कि इस बेच में पत्तर बादी जो थी वह चल रही इसको लोगों के द्वारा जाना गया सावा डॉन के नाम से कि मतलब यह अकेला ऐसा शक्स था जो की लंबा चोड़ा इसकी फिजिक हुआ करती थी और यह वहां पे अकेला बीच में खड़े होकर लगातार पत्थर बाजी कर रहा था इसके बाद बताते हैं एक आई विटनेस को उससे छीना, उसको हिट किया, उसको मारा और उसके पास क्याट चीन के पास के जंगलों में गायब हो गया, तो जाके सीधा बुरहान वानी का ग्रो था उस समय पे, उसको जुएंड कर लेता था, यह शुरुआत हो चुकी थी, एक ऐसे गरो की, एक ऐसे गैंक यह गैप आदमी बना एसा ही कुछ हुआ उस लड़के के साथ इसका नाम था 23 साल का सद्दाम पडार जो यह था लड़का यह शोपियान डिस्ट्रिक के हैफ शिर्माल का एक क्रिकेटर हुआ करता था इसको शेफर्ड के नाम से भी इसको मशूर था जाना जाता था तो यहां पर यह ज दसवी क्लास तक उसने पढ़ाई की थी दसवी क्लास के एक्जाम पास करने के बाद अपने पिता का हाथ बटाता था फार्मर थे उसके पिता तो वहां पर फील्ड में उनका हाथ बटाता था और साथी साथ में जो लाइव स्टॉक ट्रेडिंग होती है वो भी करता रहता तो ये जो रड़का था बताया जाता है कि 2013 और 2014 की जो सर्दियां थी उस समय पे जो बुरहान के जो वीडियो लगाता और कश्मीर के यंग लड़कों को बुलाने के लिए वाइरल होते थे सोशल मीडिया पर आते थे इनी सबको देखते हुए 14 सितंबर 2014 का वो दिन था जब सद्दाम जो था वो उठता है अपने घर पे एक सेम उसी तरह का दिन था जिस तरह किसे रोज उसकी दिन चरह रहती थी लेकिन उस दिन को चलग था वो उठता है अपने जो भेड बकरी थी उनको चराने के लिए बाहर ले जाता है और बगीचों में जब वहां पर उनको ले गया इसके बाद में बताया जाता है कि दो बजगे करीबन दो बज़े सद्दाम घर वापस आता है अपनी मा से खाना लेता है और खाना खाने के बाद में अचानक से अपने कपड़े पे पुलिस स्टेशन से पुलिस स्टेशन ने ये बताया कि सद्दाम जो आपका रड़का है उसने खिजबुल मुझाइद्दीन को जोईन कर लिया है और वो बुरहान वानी के ग्रुप में शामिल हो चुका है इस तरह की चीज़ें जब सामने आई तो आप यह देखी कि दोने लगे थे उस समय पर क्या होता था इसके पहले जब तक बुरहान का गैंग यहां पर नहीं था कि जो भी लोकल रिकूटर्स होते थे जो भी लोकल रिकूट होते थे जिन लड़कों को मिलिटेंट बनाया जाता था उन्हें पियो के कश्मीर से पाकिस्तान ले जाया ज वो इसी के साथ में क्या हुआ एक और इसके बाद के बुरहान की एक अपील की वीडियो आई बुरहान लगा तर अपनी वीडियो वेस फोटो सोशल मीड़ पर डालता था लेकिन सड़नली एक वीडियो आती है जिसने उसको यूनिक बना दिया एक तरह से ऐसा बना दिया कि लोग कहने लगे कि बुरहान बाकी मिलिटेंट से अलग है उसने उस वीडियो में क्या कहा था उसने कहा कि अमरनात यात्रा जो शुरू होने वाली है अमरनात यात्रीयों को या सिविलियंस को हम अटैक महीं करेंगे लेकिन जो सेक्यूर्टी फोर्से वहां पे तैनात लग सकती है वहां पर अगर अमरनात यात्रा जो कर रहे हैं यात्री उनकी सेक्यूर्टी में हमारे जवान तैना थे तो अगर गोली बारी हुई टेरिस्ट ने वहां पर आतंकी हमला किया तो गोलियां किसी को भी लग सकती है तो एक तरह से उसका यह वीडियो सामने आया फ क्रिकेट खेल रहा है तो यह सारी चीजने सामने आने लगी और फिर एक महीना करीबन यह जो हुआ था जब उसका बड़ा भाई जो था खालिद उसकी यहां पर मौत होई थी खालिद की मौत के करीबन एक महीने बाद 2015 में ही बुरहान जो था वह सोशल मीडिया पहले से क्य भी दोस्त हुआ करता था तो इन सब्जार के साथ में बुरहान के साथ में दस ऐसे लोग हैं जो की मिलिटरी कपड़ों में हैं साथी साथ में असौर ट्राइफर लिये हुए और पोस दे रहे हैं यह जब फोटो सामने आया इसके बाद हमारी से कड़ी हो गई उन्होंने अ वरका था सर्ताज एमhammer शेख नाम का ने सर्ताज एमजएग जो ता इसके बारे में हमारी से क्यूरिटी फोर्स के पास पहले से पता थी सर्टाज एमध जो शेक था इसके बारे में आपको बताएं एलो सी क्रोस करके साल 2000 में इसने हिजबल मुजाहिद्दीन को जॉइन किया था नौ साल करीबन ये मुजफराबाद में रहा पाकिस्तान के अंदर वहां पर ट्रेनिंग ली और इसके बाद ये वापिस से कश्मीर आया था कश्मीर आया उसके बाद अनंतनाक के जो चीनी चौक है वहां पर एक मलिक क्लोथ हाउस में सेल्समेन की जॉब करना शुरू कर दिय आया गया जो सर्ताज था उसको एक तरसे अंडर कवर एजेंट होनाने के लिए क्योंकि ये पहले से में रह चुका था तो वहां पर इसको दुबारा से भेजा जाए बुर्हान की खबरें निकाली जाए तो इसके चलते हैं यहां पर इसे एक बार अपरोच किया जो ग्रू की जाती हैं अब इस बार ये जो था वो अंडर कवर एजेंट बनके यहां पर जाने वाला था जो की पुलिस की मदद करता इसको बुर्हान वाइनिंग के ग्रूप में शामिल भी कर लिया गया और यह उस आतिंग बादी ग्रूप में एक अच्छी रैंक पर भी पहुंच चुका था लेकिन सड़नली फिर 2014 में क्या होता है दिसंबर के अंदर जब यह एक साल करीवन इनके साथ में राय सोजी के साथ में इसने काम किया हमारी फोर्स के साथ में लेकिन 2014 दिसंबर के अंदर यह क्या करता है कि अचानक से एक जगे काम कर रहा था वहां से गायब हो सरताज शेख गायब हो गया सारे कॉंटेक्ट उसने सोजी के साथ में हमारी फोर्स के साथ में खतम कर भी है वह इसके बाद फोटो जब वायरल हुआ था जब पता चला था कि यह सरताज शेख जो है वह बुरहानवानी के ग्रूप में वापस से चला गया और पूरी तरह से उ वहां पर हमारे लिए बहुत बड़ा एक खत्रा बन सकता है इसके लिए एसो जी ने कई सारी रेट की बहुत सारी रेट की गई टार्गेट करके के सरताज को पकड़ा जाए सबसे पहले 2015 के शुरुवाती दौर में शुरुवाती महीनों के अंदर दो बार रेट उस जगे भी की गई जहां पे बंडूरा में कश्मीर के अंदर बंडूरा में कोकरनाग इलाके में फरूक एमद बानी और नासर एमद बानी जो साज के चाचा हुआ करते थे दोनों इन दोनों का घर दा वहां पे अधे पहले पहुंची लेकिन बहां पे भी उन्हें कोई इसमें सफलता नहीं मिली लेकिन इस बीच ओजीज फोशी 순ड क्या होई धीग के पुरौवामा की नेवा का तारीक पंऽित इसको नाम था टो तारीक पंडद्स इसको पकड़ा जाता है यह इस आरके के बारे में आपको बताई के अपना Haight School complete करने के बाद इसने एक क्ताब भी जीता था सेंटरल की स्केम वहा करती थी उसके में सिलेक्ट ऊसको स्वित होता होने के बाद में हैधरबाद में coffee shop सोप में इस के साथ अब यह जब काम करना शुरू कर चुका था ट्रक ड्राइवर का 2015 में बुरानवानी के उन्हीं वीडियो के बाद जब उसने लोगों को बुलाना शुरू किया कि आप मिलिटेंसी जॉइन करिए हत्यार उठाइए इंडिपेंडेंट कश्मीर के लिए भारत सरकार और इन फोर्सेस के खिलाफ तो मार्च 2015 में तारिक पंडिट जो था उसने हिजबुल मुझाइदीन को जॉइन कर लिया पुलिस के लिए अब ये तारिक पंडिट जो था इसकी जो अरेस्ट हुआ था चानक से इसको पकड़ा गया था 2015 में जब तो यह बड़ी सफलता थी क्यो हमारी फोर्सेस सर्ताश एक जो है जो एक ट्रेयरिस्ट है जो की पहले पुलिस के लिए काम करता है फोर्सेस के लिए बाद में हिजबुल मुझाइदीन बुरान बानी के ग्रूप में शामिल हो गया हमारी फोर्से उसको पकड़ना सबसे पहले उनकी ट्रॉप प्रायोटी कई तरह की बताय जाती के सेना के जो सूत्र थे सेना की to sources थे उनके मुताविक है कहना है कि जो करती थी और तरीब को पता चल चुकी थी और टीने बदला लेने के लिए खुद से जाके पुलिस को जम्म कश्मी पुलिस को इंफॉर्म किया कि बुरहान बानी इस जगे पे इस समय इस लोकेशन पर आने वाला है तो यह चीज यहां पर सामने आती है पुरिस ने उसके बाद उस नए नमबर को ट्रैक किया तब जाके लोकेशन मिलिए यह थियूरी बताई जाती है लेकिन कई और ऐसी थियूरी भी सामने आती है कि बुरहान बानी की जो खबर है वो तारिक पंडित ने दी यह भी सामने आता है तो आब यहां पे खबर क्या थी इसके उपर आते हैं पहली इंफॉर्मेशन जो थी वह श्री नगर की इंटेलिजेंस ब्यूर जो उस इलाके में 19RR रास्ट्री राइफल्स की एक यूनिट पोस्टेट थी उनके साथ में तो उनसे भी चेक किया गया उसके बाद में इस प्राइमरी इंफॉर्मेशन के बेसेस पर यह खबर मिली थी कि सर्ताज जो है सर्ताज शेख जो हमारे फोर्स के लिए सबसे पहली प्रारिटी था उसको पकड़ना तो सर्ताज शेख जो है वह अपने अंकल से अपने चाचा से मिलने के लिए वहीं पर उसी बंदूरा इलाके में लोकेशन पर वहीं पर कोकरनाग में आने वाला और एक खबर थी कि वह यहां पर आया हुआ है दो दिन से वह यहीं पर रह र यहां पर रहते हैं इसके चाचा उनके एक दावत थी एक पार्टी थी और उसके लिए उन्होंने कई सारा मतन जो था उसको ओर्डर किया हुआ था मंगबाया हुआ था और यह भी उस कसाई ने बताया कि कुछ बहुत ही इंपोर्टेंट उनके यहां गेस्ट भी आये हुए यह सारी चीज है जब सामने आई तो इसी इंफोर्मेशन के आधार पर यहां पर आठ जुलाई का यह दिन था जब यह ऑपरेशन जो था उसको किया जाने वाला था और इसके लिए जो हमारे रास्टर राइफल्स के जो यंग मेजर थे मेजर संदीप कुमार उन्होंने जहाँ पे कोकर नाग में आने वाला है या आया हुआ है तो वहाँ पजाकर हमें एक्षन लेना है बंडूरा यह जो जगे की 自दीपक के इसफा सहर Also की unit थी SOG थे वो यहाँपे रमे 8 जुलाई को पहुंच जाते हैं यहां पहुंशते हैं तो local जो लोग ते क्योंकि छोटा इलाका है तो लोकल के बीच में यह हो गया कि जो आर्मी है वो यहाँपे क्यों आयए हूई यह तो आर्मी के द्वारा वे बताया गया कि एक inauguration होना है शाम को जो चीफ मिनिस्टर है मैववा मुफ्ती उनके द्वारा तो इसके लिए यहां पर फोर्स को डिपलॉय किया गया है यह सारी शीज़ें बताई जाती है लेकिन इस बीच में चार बजे तक जो हमारी फोर्स थी जो एक उद्देश के साथ मे यहां पर पहुँच चुकी थी और इसके साथ में क्या होता है कि सेना की मौजूदगी जो थी जो बढ़ती जा रही थी लगातार इसकी ख़वर उस घर के अंदर मौजूद न लोगों के पास भी पहुँच जाती है यानि बुरहानवानी और उसके जो सर्ताज उसके साथ म के पास भी पहुच जाती है यह खवर पहुचती है अंदर से भी हलचल होने लगी अब इस खवर के साथ ही जो आसपास के लोग थे उन लोगों ने पत्थर बाजी शुरू कर दिये बताया जाता है कि यहां पे मेजर संदीब कुमार थे कैप्टन मनिक शर्मा थे और जो ना मेजर कुमार ने अपनी जो टीम का जो एक्शन टीम का नेतरत कर रहे थे उन्होंने उस घर के अंदर जो अन्य लोग थे उनके साथ में घुसने का प्रयास किया जब उन्होंने प्रयास किया तो वहां से गोली बारी होने लगी गोली बारी हो रही थी ग्रामीन जो थे जो थे वहां के रहने वाले बंदूरा के वह भी पत्थर बाजी करने लगे तो इसकी वज़ए से इस टीम को हमारी आरर की इनको पीछे अटना पड़ा लेकिन इसके बाद इन्होंने सीधे फाइरिंग करने के बजाए एक और रास्ता डूंडा यह रास्ता इस तरह से डूंडा इस ती दूण। और इसके बाद यह कर आगा निकलना शूरू होते हैं जो लोग उस घर याइठी ती और रहू करने शुरू किया उन्होंने एक्शन लेना शुरू इकला वो शक्स था सरताज अजीज सरताज अहमद अजीज यह जब भागने की फिराक में था इसको आरार के एक हमारे जवान इसको शूट किया गया तो और यहां पे खतम हो चुका था सरताज अजीज यहां पे खतम हो इसके बाद दो और टेरस्ट यहां पे शामिल थे जैसी कि हमें खबर थी और पूरा ऑपरेशन जल्दी से जल्दी खतम भी करना था यह भी प्रेशर था क्योंकि भीड़ भी बढ़ लशकरी उसके साथ में एक और व्यक्ती था जिसको एक और लड़के को बचाते हुए परवेज लशकरी जो पीछे बगीचे थे सेव के वहां पर धकेल रहा था वहां पर उसको जल्दी से भगा रहा था जब यह उन्होंने देखा तो यहां पे जो टीम थी उन्होंने जव कर pioneer उन्हें कौन भूण उन्हें जो सूषना मिली थी एक टिप मिली थी के सर्ताज के साथ में यहां पर बुरहान बानी भी हो सकता है यह सही साबित हुई उन तीन डेट बोडी में से एक डेट बोड़ी यह थी जो थी बुरहान बानी की वाइर लेस पर अपनी पूरी टीम का एक पोस्टर बॉय बना हुआ था सोशल मीडिया पर काफी दादा फेमस था दस लाख रुपए का उसके उपर इनाम था और हमारी सिक्रेटी फोर्स के लिए समस्या बना हुआ था उस बुरान वानी को यहां पर मार दिया जाता है अब आप देखिए कि बुरान वानी की हमें नहीं पता था कि operation होने वाला इसके बाद बुरान के जो पिता थे उनका इक इंटर्वीव सामने आता है जिसमें उन्होंने का कि बुरान जो था वो खुद से मिलिटेंट नहीं बना था उसको इतना दवाया गया इंडियन आर्मी के द्वारा फोर्स के द्वारा भारत है उन्होंने यहां पर इस इंटर्वीव में खुद से कह दिया था है इसके साथ ही यह हुआ कि बुरान की जब मृती हुई तो मौत हुई तो उसके बाद में कश्मीर के इंदर तनाफ का माहौल फैलने लगा और कुछ इस तरह का तनाफ था वो कि जिसको कहा जाता है कि 1210 क के बाद से सबसे भारी तनाफ जब घाटी में फैला है कुछ इस तरह की चीज़ें हुई यहां पर कि कश्मीर का जो श्रीनगर अनंतनाग हाईवे है उसको लोगोंने ब्लॉक कर दिया जलते हुए टायरों को वहां पर फेकना शुरू कर दिया स्टोन पेल्टिंग पुलिस का झ्धा लगा कि उसको ले जाया गया उसको पाकिस्तान के घंडे में लपेट के तो यह यहां पर एक और चीज़ सामने दिखती है कि जब बुरान वानी का मोटो यह बताया जाता खे उसका मोटो था कि freedom from इंडिया और हमें independent कश्मीर चाहिए हमेशा से अपनी वीडियो मे जब भो बोलता था हमें independent کשमीर चाहिए तो ये जुकाफ पाकिस्तान की तरफ क्यों दिखता है ये जुकाफ पाकिस्तान की तरफ कैसे दिखता है कि जब उसकी dead body को पाकिस्तान के घंडे में लपेट के ले जाया जाता है क्योंकि लोग इतने सारे थे तो सुबा से लेकर डपनाने में शाम हो गई ये चीजें सामने आती है इतना भारी जो हुझूम था वो आज तक कश्मीर में बतायते हैं 1990 के बाद से कभी नहीं देखा गया था पाकिस्तान ने भुरानवानी को उसकी तारीफे करना शुरू किया उसको शहीद का दर्जा देना शुरू किया ये बताना शुरू किया कि उसने एक नई ज़्यादा पैनिक हो चुबी थी के यहां पर कर्फ्यू लगा दिया गया कर्फ्यू लगता है 51 दिनों तक 51 देश तक यहां पर कर्फ्यू रहा और इस बीच में जो प्रोटेस्ट हुए उसमें 91 लोगों की मौत हुए इन क्यानवे लोगों की यहां पर मौत होती है बताते बारा हजार लोग करीबन घाया लुए जिनमें सिविलियन्स भी शामिल थे पुलिस फोर्सेस के लोग थे सिक्वेटी परसनल से यह सारी चीज़ें यहां पर होती हैं जो भी कारोबार था कामकाज था वो एकदम शान्त हो चुगा था कोई कामकाज नहीं हो पा रहा था इसने भी एजुकेशन जो डेपार्टमेंट था उसने यहां पर अनौंस कर दिया था कि मास्ट प्रमोशन कर दिया जाएगा एक फर्स क्लास से लेके आटवी क्लास तक के बच्चों का इस तरह के बाद बुरानवानी के उस घर का क्या हुआ जिसमें उसका इंकाउंटर हु लिए इस घर के अंदर से लोगों ने दिये और उस गाओं के कुछ लोगों पर लोगों को शक था उन लोगों ने दिये तो लोगों ने क्या किया उस गाओं के उन घरों को जला दिया तैसनेस कर दिया फारुग बानी की जो परवार था उनको अपने घर से बेदखल कर दिय गया उनों के घर को जला मुझा दिया गया उनकी ज़ादी हूंए उसके पाद इस तरह का वायलेंज जो जो आखरी एक मिलिटेंट बचा हुआ था जिसका नाम ता लटीफ टाइगर उसको अधखारा गाउं में यहां पर एक ऑपरेशन के चलते मार दिया जाता है उसके दो असोसियेट के साथ में तो यह आखरी जो बुरानवानी ग्रो का लड़का था जो मिलिटेंट था इसको भ इंक्लोडिंग एडुकेशन डिपार्टमेंट में हर ओफिस में हर स्कूल में तिरंगा जंडा जो है उसको लहराया जाएगा इंडिपेंडेंस दे पर तो यह जो चीज ती इसके तहट जो मुझफरवानी बुरानवानी के पिता उन्होंने इंडिपेंडेंस डे पर जम्म भारत के खिलाब खड़ा हो गया था जिसने इतनी जादा मिल्टेंसी को बढ़ावा दिया मिल्टेंसी की उसके पिता ने आगे जाके 1219 में तिरंगा जंडा वहीं पे कश्मीर के अंदर फैराया है तो यह बहुत ही अच्छी बात है पॉस्टिब पॉइंट है और साथ ही सा गुरान बानी के बारे में किस तरह से उसको खतम किया गया था कैसे एक पोस्टर बॉइ ऑफ मिल्टेंसी सोशल मीडिया पर फेमस हुआ कैसे वो मिल्टेंट बना लेजब मुजाहिद दीन को जॉइन किया वहां का यंगस्ट कमांडर बनता है उसका कैसे उसका ग्रो बनता गया और फिर हमारी रास्टर राइफल्स ने एक बड़ा ओपरेशन लीड किया और फिर इस पूरे ग्रो को खतम किया गया तो यह था आज का वीडियो उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा ऐसे और भी टॉपिक्स आपके लेकर आते रहेंगे इस वीडियो के डिस् में आपके पहचान में आपके रिष्टेदारों में भाई बहन कोई भी यूपिसी के अगर तयारी करना चाते हैं उनका सपना इस बनना इस एक्जाम में सेलेक्ट होना तो यहां पर इस्टडी आईक्यू भरत का बेस्ट अफॉडिबल एड्यूकिशन प्राफॉम बहुत स अब मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक के लिए दीजे जात नमस्कार धन्यवाद जय हिंद